प्रिय दिव्यात्मन, हम सबने कल दीपावली का महापर्व मनाया। दीपावली दीप का, प्रकाश का प्रतीक है और प्रकाश के विपरीत है अंधकार। प्रकाश अर्थात चेतन और इसके विपरीत है जड़। जड़ और चेतन, इन दो शब्दों में बंधन और मुक्ति का रहस्य छुपा है। ज्ञान और अज्ञान की कुंजी इन्हीं दो शब्दों में है। अगर जड़ दृष्टि से अपने आप को देखें और तुम अपने आप को अगर जड़ मानते हो अर्थात शरीर मानते हो तो तुम क्षुद्र हो, क्षणभंगुर हो, देश काल वस्तु परिच्छिन्न हो, नित्य भयग्रस्त हो, अभावग्रस्त हो, चिंतित हो, ललायित हो। ये स्वभाव है जड़ का। अगर तुम देह हो अर्थात तुम जड़ हो तो तुम क्षुद्र हो, क्षणभंगुर हो, मरण धर्मा हो, दुख धर्मा हो, तमस तुम्हारा स्वभाव है। लेकिन अगर दृष्टि में बदलाव कर दो, जड़ नहीं चेतन मानो और चेतन जानो अपने आप को, तो तत्काल क्रांति घटित हो जाती है। समस्त बंधन, समस्त दुख, समस्त अज्ञान जड़ में है, चेतन में न कोई दुख है, न कोई अज्ञान है, न कोई जन्म मृत्यु है। तो बस दृष्टि का फेर है। बंधन और मुक्ति, ज्ञान और अज्ञान, बस दृष्टि को जड़ परक से चेतन परक कर देना है और कुछ नहीं करना है।
युग युग से हम अपने को जड़ मानते आ रहे हैं, जड़ मानकर व्यवहार करते आ रहे हैं, जड़ मान करके जी रहे हैं और जड़ मानते हैं तो मर रहे हैं। लेकिन अभी तुम अपने आप को चेतन मान करके देखो। मान करके शब्द ध्यानपूर्वक कह रहा हूं कि अभी तो ज्ञान हुआ नहीं है, तो मान करके भी तुम उसकी तार्किक निष्पत्ति तो देखो। अपने को चेतन मान करके अपने गुण धर्म और तुम्हारे स्वभाव क्या है, सुख दुख क्या है, ऐश्वर्य बल क्या है, समस्त दुख दारिद्र्य तुम्हारे इस इसी दृष्टि दोष में है। तुम जो हो नहीं वह मान रहे हो और जो तुम हो वह नहीं मान रहे हो। तुम तत्वतः चेतन हो, तुम तत्वतः आत्मा हो, तुम तत्वतः ज्ञानमय हो, चिन्मय हो, लेकिन अपने आप को तुम जड़ मान रहे हो, दृश्य मान रहे हो, शरीर मान रहे हो। यही तुम्हारा बंधन है, यही तुम्हारा अज्ञान है, यही तुम्हारे समस्त दुखों की जननी है। लेकिन जिन तत्वविदों ने, तत्ववेताओं ने, ब्रह्मवेताओं ने, जिन्होंने अनुसंधान किया अपने स्वरूप पर कि मेरा सम्यक स्वरूप क्या है, मेरा स्वधर्म क्या है, स्वभाव क्या है, प्रकृति क्या है आत्यंतिक मेरी, तो without fail and without exception सबने यही पाया कि अपने को जड़ मानना तो, अपने को देह मानना तो एकमात्र भ्रांति थी, एकमात्र यही पाप था, दूसरा कोई पाप नहीं है। समस्त पापों की जननी एक पाप, और क्या है वह पाप? कि मैं देह हूं, मैं जड़ तत्व हूं। जब मैंने ज्ञान दृष्टि से, चेतन दृष्टि से, आत्म दृष्टि से अपने पर दृष्टिपात किया तो मुझे पता चला कि मेरा तो दूर दूर से न जन्म से, न मृत्यु से, न दुख से, न दारिद्र्य से, न भय से, न ईर्ष्या से, न द्वेष से, न कर्म से कोई संबंध ही नहीं है मेरा। तो मैं तो एक अद्वितीय शुद्ध बोध स्वरूप चैतन्य अर्थात चित्ती शक्ति अर्थात चिन्मय पुरुष हूं।
जब ये पता चला, जब ये अनुसंधान के द्वारा बोध हुआ, साक्षात अपरोक्ष अनुभूति हुई, तो न कुछ करने को बचा, न कुछ भोगने को बचा, क्योंकि चैतन्य तो नित्य पूर्ण है, नित्य तृप्त है, नित्य आनंदमय है। आज इस तत्व को समझने के लिए, क्योंकि AdvaitaVedanta या समस्त ब्रह्म विद्या इन दो शब्दों के बीच में है, जड़ और चेतन, देह और देही, शरीर और शरीरी, दृष्टा और दृश्य, ये शब्द अलग-अलग कह रहा हूं, लेकिन बस जड़ परक दृष्टि को चेतन परक दृष्टि कर देना है, अज्ञान दृष्टि को ज्ञान दृष्टि में परिवर्तित कर देना है। तो कैसे होगा, कहने से नहीं होगा, इसका विज्ञान जानना होगा, समझना होगा, और कोई कठिन नहीं है। तो आज इसको जानने के लिए कि चेतन दृष्टि से मेरे अतिरिक्त कुछ भी नहीं, मुझसे भिन्न कोई नहीं। अगर तुम अपने आप को शरीर मानते हो तो तुम इस विराट संसार के अंदर हो, एक क्षुद्र कणिका मात्र हो। तुम जन्म धर्मा मरण धर्मा हो, नित्य भयग्रस्त हो। लेकिन अभी और यहीं देखो, जड़ नहीं अपने को चेतन अर्थात आत्मा अर्थात ज्ञान चिन्मय स्वरूप से दृष्टिपात करो तो तुम्हारा न कोई आदि है, न कोई अंत है, न कोई संबंध है, तुम निरवयव हो, तुम्हारे अतिरिक्त कुछ है ही नहीं। समस्त द्वैत, समस्त भेद, समस्त त्रिपुटी जड़ में है, चेतन में न तो कोई भेद है, न कोई द्वैत है, न त्रिपुटी है। इसलिए ये मैं एक क्षुद्र क्षणभंगुर शरीरधारी दिख रहा हूं और इससे परे मुझसे बाहर ये विराट जगत मुझसे भिन्न दिख रहा है, ये भ्रमात्मक है, ज्ञान के कारण दिख रहा है। मुझसे परे न कोई जीव है, न जगत है, न जगन्नाथ है। आज के प्रवचन का शीर्षक यही है, Yogavasishtha सार के एक श्लोक पर आज का प्रवचन इस तत्व को बड़ी सरलता से, स्पष्टता से आपको समझाने का प्रयास करूंगा।
कि ज्ञान दृष्टि से, अर्थात चैतन्य दृष्टि से, तत्व दृष्टि से या आत्म दृष्टि से तुमसे भिन्न न कोई जीव है, न जगत है, न कोई जगन्नाथ है। ये तुमसे परे अन्य जीव, अन्य जगत और भगवान जगन्नाथ, ईश्वर, परमेश्वर सब ये जड़ भाव में, देह भाव में होने के कारण प्रतीत हो रहे हैं और उसके अनुसार तुम व्यवहार कर रहे हो, सुखी दुखी हो रहे हो। चैतन्य दृष्टि से देखने पर पता चलेगा कि चैतन्य में तो कोई न आदि है न अंत है, कोई द्वैत है ही नहीं, न उससे काल परिच्छिन्न कर सकता है, न देश परिच्छिन्न करता है, न कोई वस्तु उसे परिच्छिन्न करती है। परिच्छिन्नता तो स्वभाव है जड़ का, और मैं हूं चेतन मूल रूप से, और मैंने अज्ञान के कारण अपने को जड़ मान रखा है, अर्थात शरीर मान रखा है, यही समस्या है। और इसलिए मैं मान रहा हूं, डर रहा हूं, मैं यहां, मेरा मित्र, मेरा शत्रु, ये जगत, ये भूत, ये भविष्य, वो भगवान, वो शैतान, वो निकृष्ट, वो उत्कृष्ट, वो मित्र, वो शत्रु, ये सारे भेद ये मन के विकार हैं, मन की कल्पना है। मनोदृश्यम विश्व इदम विश्वम न किंचित सचराचरम मनसो उन्मनी भावात द्वैतम नैवोपलभ्यते। इसके पहले कि आज का जो श्लोक लेने जा रहा हूं, आठवें Yogavasishtha सार का आठवें अध्याय का छठा श्लोक लेंगे, लेकिन उसी को और स्पष्ट करते हुए और सरल करते हुए एक और श्लोक Yogavasishtha का ही आपको आप यहाँ समझा देता हूँ तो बहुत आसान हो जाएगा समझना। मेरा प्रयास यह है कि अद्वैत Vedanta आम जन तक यथासंभव पहुँच सके, जिनमें थोड़ी भी अभिरुचि है वो अपने जीवन को धन्य कर सकें। इसलिए मैं पूरा प्रयास करता हूं कि जितना सरल हो सके, जितना स्पष्ट हो सके, एक एक बात को, छोटी छोटी बात को आपके समक्ष स्पष्ट करके रखूं। तो कहते हैं महर्षि वशिष्ठ राम को, हे राम, मनोदृश्यम इदं विश्वम न किंचित सचराचरम मनसो उन्मनी भावाद्वैतं नैवोपलभ्यते।
लभ्यते। द्वैत क्या है? अर्थात मैं एक दृष्टा और ये मुझसे परे दृश्यमान जगत भिन्न मुझसे, मैं ज्ञाता और ज्ञेय जगत, जगत या जगतपति जो कुछ भी मुझसे भिन्न दिख रहा है, ये द्वैत भाव है। मैं और मुझसे अलग ये जगत, ये सब द्वैत भाव। हे राम कह रहे हैं महर्षि, हे राम, ये मनोविकार है, मन की कल्पना है। मनोदृश्यम इदम विश्वम, जो द्वैत रूपी, जो मुझसे बाहर, मुझसे अलग, मुझसे भिन्न जो जगत दिख रहा है और जो मानता हूं मुझसे भिन्न भगवान, मुझसे बाहर जगन्नाथ, मुझसे परे परमात्मा, ये सब अज्ञान के कारण है। द्वैत नामक कोई सत्ता ही नहीं है। समस्त द्वैत सत्ता तुम्हारे मन की कल्पना है। जिस प्रकार से स्वप्न काल में स्वप्न दृष्टा के द्वारा ही समस्त स्वप्न दृश्य सृजित कर दिया जाता है कल्पना शक्ति से। स्वप्न दृष्टा से स्वप्न दृश्य अभिन्न होता है। जागने के पश्चात ये पता चलता है कि मैं ही हाथी बन गया था स्वप्न में, मैं ही घोड़ा बना था, देखने वाला भी मैं ही था, जो दिख रहा था वह मैं, वह भी मैं ही था। जो सर्प मुझे स्वप्न में काटने आ रहा था, जो बाघ मुझे निगलने आ रहा था, जो हाथी रौंदने आ रही थी, जिस महासागर में मैं डूब रहा था, वो सब कौन थे? जिस शत्रु से डर कर भाग रहा था, मुझे हत्या करने के लिए खदेड़ रहा था, या जिस प्रेयसी के पीछे मैं भाग रहा था, वो सब कौन थे? मुझसे भिन्न उस स्वप्न जगत में कुछ भी नहीं था। मैं ही वह प्रेयसी बना था, मैं ही वह शत्रु बना था, मैं ही वह हाथी, मैं ही वह घोड़ा, मैं ही वह महासागर जिसमें डूब रहा था, मैं ही वह बाघ जो निकलने आ रहा था। ये भ्रम के कारण मनोविकार है। ये तो साइंटिफिक है, इसमें क्या कुछ समझने के लिए तो कुछ नहीं है कि मन का प्रक्षेपण, half waking mind projects the entire phenomenal universe perceived in the dreaming state. स्वप्न काल में स्वप्न दृष्टा ही स्वप्न जगत बन जाता है। उसी प्रकार से कह रहे हैं महर्षि वशिष्ठ कि ये जागृत अवस्था में भी ये द्वैतवान जो जगत तुम्हें दिख रहा है, तुम और तुमसे परे अलग भिन्न ये पंचभूतों और पंचेंद्रियों के पंच विषय के रूप में जो प्रपंच दिख रहा है, ये सब मन की कल्पना है। क्योंकि मान्यता नहीं बता रहे हैं विज्ञान की सृष्टि में आज तक किसी ने उन्मनी भाव, the one who has transcended the mind, उन्मनी भाव या मन की अवस्था से परे, अर्थात मन को शिथिल कर दिया, शांत कर दिया, जिसको वहां पर पतंजलि योग दर्शन के दूसरे सूत्र में कहते हैं पतंजलि योग चित्त वृत्ति निरोध। चित्त की वृद्धियों, चित्त की वृत्तियों की निरुद्ध अवस्था में आज तक किसी ने सृष्टि में कोई कभी भी किसी द्वैत की किसी ने अनुभूति ही नहीं की है। आप जाकर के देखो, ध्यान की अवस्था में, गहरे ध्यान या समाधि की अवस्था में किसी ने द्वैत की अनुभूति की है? कुछ भी बचता नहीं है। और ध्यान क्या है? मन से परे की अवस्था, समाधि। और ध्यान में प्रयास करते हैं मन को शांत करने की। मन अर्थात नित्य विचारों का अस्पंदन, चित्त वृत्तियों का अस्पंदन, mental modifications constantly arising out of mind itself. और वहीं जगत के रूप में दिखता है, द्वैत के रूप में दिखता है। तो कहते हैं महर्षि वशिष्ठ कि हे राम, आज तक किसी ने उन्मनी दशा यानी मन के पार की दशा, अर्थात प्रशांत मन से, शांत मन से उन्मनी दशा में किसी ने द्वैत की कोई अनुभूति की ही नहीं है। इसलिए ये समस्त द्वैत जगत है वो सब मनोविकार है, मानसिक कल्पना है, इसकी स्वतंत्र सत्ता नहीं है। स्वतंत्र सत्ता क्या है? तुम, तुम एकमात्र सदवस्तु हो, तुमसे भिन्न न कोई जगत है, न कोई जीव है, न कोई जगतनाथ है, न कोई भगवान है, न कोई भक्त है। चैतन्य दृष्टि से बोल रहा हूं, जड़ दृष्टि से या देह दृष्टि से तो जो जान रहे हो वह सब ठीक है। वही तो अज्ञान दृष्टि है, वही तो मोह दृष्टि है, वही तो अनंत काल से भवबंधन का कारण है। तो ज्ञान दृष्टि जिसे कहते हैं भगवान योगेश्वर कृष्ण BhagavadGita में, विमूढ़ा नानुपश्यन्ति पश्यन्ति ज्ञान चक्षुषा। यही <coughs> भगवान जब कृष्ण कह रहे हैं कि मूढ़ दृष्टि वाले विमूढ़ लोग उस तत्व को, परम तत्व को, सच्चिदानंद घन तत्व को, उस परब्रह्म परमात्मा को नहीं देख पाते हैं, नहीं जान पाते हैं, क्योंकि उसे देखने के लिए ज्ञान चक्षु चाहिए, वह चर्म चक्षु से नहीं दिखता है। और जो चर्म चक्षु है यही मूढ़ बुद्धि है, मूढ़ दृष्टि है और मूढ़ चक्षु है। यही तो भ्रम। पंचेंद्रियों से मन, मन ही तो देखता है, मन के ही उपकरण हैं ये पंचेंद्रियां, और इनसे ये प्रपंच स्वरूप जो जगत काल्पनिक है, वास्तव में इसकी स्वतंत्र सत्ता नहीं, मुझसे भिन्न कोई सत्ता नहीं, परंतु मुझसे भिन्न होने का भ्रम पैदा करता है।
इसलिए महर्षि वशिष्ठ कहते हैं कि हे राम, ये समस्त द्वैत जगत जो तुमसे भिन्न दिख रहा है, प्रतीत हो रहा है, सुख दुख का कारण बना हुआ है, वह मन का विकार है, मन की कल्पना मात्र है, मन की उन्मनी दशा अर्थात मन के पार की दशा अर्थात शांत मन से, शांत मन क्या चैतन्य हो जाता है। मन नाम की स्वतंत्र कोई सत्ता नहीं है। जब जो शुद्ध चैतन्य है, ये जो विटनेसिंग कॉन्शियसनेस है, प्रत्यगात्मन है, वह बाह्यमुखी होता है तो वहीं मन हो जाता है पंचेंद्रियों के उपकरणों के साथ में, और वहीं जब अंतर्मुखी हो जाता है तो शुद्ध चैतन्य शुद्ध ब्रह्म हो जाता है। वो है ही, हो नहीं जाता है हमारी वृत्ति के कारण। जब पंचेंद्रियों के द्वारा हम अपने मन से इस जगत को देखने, समझने और अनुभव करने का प्रयास करते हैं तो वहीं काल्पनिक जगत दिखता है जिसकी सत्ता नहीं है। नित्य बाह्यमुखी अंतर्मुखी मन ने कभी जगत को देखा नहीं और बाह्यमुखी मन कभी सत्य को देख नहीं सकता, ये भ्रामक प्रपंच ही दिखेगा। इसलिए जो भेद है, जो भ्रम है, मैं कुछ और और मुझसे परे यह समस्त द्वैत जगत मेरे सुख दुख का कारण है। प्रिय वस्तु के पीछे भाग रहा हूं और अप्रिय वस्तु से पीछा छुड़ाकर भाग रहा हूं। I am running away from the terrible fearful things, awful things, and I am running after awesome things, awesome people, awesome objects. यही तो मेरी यात्रा है। जो मुझे प्रिय है उसके पीछे भाग रहा हूं, पागल हो रहा हूं। जो अप्रिय है, दुखदाई है, उससे पीछा छुड़ाकर भाग रहा हूं। इसके सिवाय तुम्हारे जीवन में देखो, दृष्टिपात करो, कुछ भी तुमने होश संभालने से लेकर आज तक या 24 घंटे की अपनी वृत्तियों पर मनसा वाचा कर्मणा जो तुम्हारी वृत्तियां हैं, कुछ भी नहीं किया है। आम भाषा में इसे कहें, सुख के लिए और सुख के पीछे भाग रहे हो और दुख से पीछा छुड़ा कर भाग रहे हो। नित्य बोलते हो बोर हो रहा हूं, गए थिएटर, गप करने गए, सीरियल देख रहे हो, दुख तुम्हारा दुख हो गया। उसी दुख की निवृत्ति के लिए ये महादानव सृजित कर दिया विश्व के उद्योगपतियों ने, तंत्रविदों ने। ये सृष्टि का सबसे बड़ा महापिशाच ये इंटरनेट और जो मोबाइल टेक्नोलॉजी है, हर आदमी 2 से 4 घंटे 6 घंटे अपना समय इसी में लगा रहा है। किसके लिए? सुख के लिए।
और जो जितना मोबाइल देखता है, जितने वीडियो देखता है, जितने सीरियल देखता, उतना दुखी है। जाकर के उसका अध्ययन करो, जाके देखना। जो मोबाइल बिल्कुल नहीं देखता, जरा सा कोई जो फ़ोन वगैरह के लिए काम करता है, केवल मोबाइल नहीं देखता, वीडियो नहीं देखता, सीरियल नहीं देखता, अपने काम में लगा है, उस संसारिक अर्थ में भी देखो वो आदमी शांत मिलेगा, प्रसन्नचित मिलेगा। भ्रामक है ये सब पूरा का पूरा, क्योंकि माया के अंदर माया। क्यों बोल रहा हूं? ये जो मोबाइल टेक्नोलॉजी है, इंटरनेट टेक्नोलॉजी है, ये जो ऑनलाइन ज़िंदगी है, ये माया के अंदर की माया सृजित कर दी है। डबल वामी you are facing. एक तो इस जगत में अनादिकाल से अनाद्य विद्या स्वरूप जो माया है, उसने आपके स्वरूप को छुपा लिया था। जो परमात्मा है वही जीवात्मा मान करके सुख दुख में डूब उतरा रहा था। अब उस माया के अंदर एक दूसरी माया सृजित कर दी, इंटरनेट, मोबाइल, ऑनलाइन लाइफ। अब तो इतना कठिन हो गया है तुम्हें अपने उस आनंद को, उस शांति को अनुभव कर पाना। तो कह ये रहे थे कि महर्षि वशिष्ठ कहते हैं कि समस्त जो द्वैत जगत जिसके पीछे भाग रहे हो, उस मोबाइल में क्या देख रहे हैं? कहीं कोई दृश्य दिख रहा है, कोई वीडियो दिख रही, लग रहा है उसमें आनंद आ रहा है। कल्पना मात्र है, कल्पना के सिवाय कुछ भी नहीं है। वह तो जड़ है, तुम जानते भी हो, लेकिन तुम्हारे अंदर भी जो यहाँ जो शरीर है और इस शरीर के अंदर भी जो तुम्हारा अपना आम जीवन है, उसमें जो तुमसे बाहर का द्वैत जगत दिख रहा है वह भी कल्पना मात्र है। और वहीं अज्ञान दृष्टि है, वहीं देह दृष्टि है, वहीं जड़ दृष्टि है, वहीं हमारे समस्त बंधन का कारण है। तो ज्ञान दृष्टि क्या है, चेतन दृष्टि क्या है, आत्मदृष्टि क्या है? अब उस श्लोक पर आते हैं। जिस दृष्टि से, जिन, जिस ज्ञान चक्षु से ये पता चल जाता है कि तुमसे परे न कोई भिन्न जीव है, न कोई जगत है, न कोई जगतनाथ है, न कोई भक्त है, न भगवान है। तुम ही सर्वत्र हो, तुम ही सर्वस्व हो, तुम ही सर्वदा हो। किस दृष्टि से? चेतन दृष्टि से। बार बार बोल रहा हूं, ये मूर्ख जो कह रहा तो जानते नहीं, अध्यात्म का प्रश्न करते। अच्छा महाराज क्या बात बोल रहे हैं कि अच्छा मैं सर्वव्यापी हूं, सूर्य चंद्र मुझ में, आकाश गंगा मुझ में, अरे मैं तो कमरे भर में भी नहीं हूं। अरे मूर्ख, तुमने अपने को शरीर मान रखा तो शरीर मान रखे हो, और शरीर अगर हो तो बिल्कुल तुमने सही बोला। तुम एक क्षुद्र क्षणभंगुर साठ सत्तर अस्सी किलो के, पांच फीट छह फीट के मांस हड्डी मज्जा के लोथड़े के सिवाय कुछ नहीं हो तुम। लेकिन ये तुम्हारा परिचय नहीं है, ये तो भ्रमात्मक है। तुम वह चैतन्य पुरुष हो, वह तुम शाश्वत सनातन संबित सत्ता हो, आत्मसत्ता हो, जिसका न जन्म है, न जिसकी मृत्यु है, न जो देश बाधित है, न काल सीमित है, न वस्तु बाधित है। और उस चैतन्य दृष्टि से, ज्ञान दृष्टि से, आम आत्म दृष्टि से तुमसे परे न कुछ था, न कुछ है, न कुछ होगा। वह एक अद्वितीय सच्चिदानंद घन स्वरूप है, वही परब्रह्म है। और वह परब्रह्म कोई और नहीं, तत्वमसि, वह तुम ही हो। चैतन्य दृष्टि से, ज्ञान दृष्टि से, आत्मदृष्टि से। शब्द अलग अलग कह रहा हूं, तीसरों शब्द बोल सकता हूं, लेकिन अर्थ एक ही है। जो शरीर का प्रकाशक शरीर ही है, इस शरीर के अंदर जो आत्मा है, जो साक्षी चैतन्य सत्ता है, जो अभी और सर्वदा और सर्वत्र मुझे उपलब्ध है, एकमात्र स्वयंभू स्वप्रकाशित सत्ता है, वह मेरा जो चैतन्य दीपक है वही सच्चिदानंद घन ब्रह्म है। और उसमें कोई द्वैत नहीं, उसमें कोई भेद नहीं। उसमें अर्थात मुझे चैतन्य सत्ता में ही अनंत युग आए और गए, अनंत काल आए और गए, अनंत जगत उत्पन्न स्थित और विलीन हुए, मैं वैसे का वैसा, मैं अनंत ब्रह्मांड का अधिष्ठान हूं। तो आज जो श्लोक लेने जा रहे हैं, इसको और स्पष्टता से निरूपित करता हुआ वो योगवासिष्ठ सार का आठवें अध्याय का छठा श्लोक है। कहते हैं महर्षि वशिष्ठ, ज्ञानं न भवतो भिन्नं ज्ञेयं ज्ञानात् पृथक् नहि, अतो नात्मेतरं किञ्चित् तस्मात् भेदो न विद्यते। तस्मात् भेदो न विद्यते।
समस्त अद्वैत Vedanta का सारांश कह दिया। कहते हैं महर्षि वशिष्ठ, हे राम, और यहाँ पर राम का तात्पर्य जब कहता हूँ तो आप चले जाते हो त्रेता काल में, ये आपको संबोधित हो रहा है। ये योग वासिष्ठ में राम निमित्त हैं और वशिष्ठ गुरु के रूप में निमित्त हैं। SrimadBhagavadGita में कृष्ण गुरु के रूप में निमित्त है और अर्जुन निमित्त है। Upanishads ओं में ऋषि निमित्त है और श्रोता कोई है। अष्टावक्र Gita में जनक वहां पर शिष्य के रूप में, श्रोता के रूप में निमित्त है और अष्टावक्र निमित्त है। तत्व एक है, इसलिए यहां पर जब कहा जा रहा है तो राम और राम कोई और नहीं, राम वहां पर श्रोता के रूप में, अज्ञानी के रूप में, जो आप हो वहीं वहां पर राम है। अज्ञानी, उनको वैराग्य होने लगा, कुछ नीरस सा लगने लगा, कुछ भी रसमय नहीं लग रहा था, तब ये विद्या दी गई योग वासिष्ठ की, जो समस्त अद्वैत Vedanta उसमें सन्निहित है बत्तीस हजार श्लोकों में। तो <clears throat> वह जब राम को कहा जा रहा है तो तुम समझ रहे हो कि किसी और काल में किसी नहीं, वो राम तुम हो और तुम्हें कहा जा रहा है और मैं कह रहा हूं यहां पर मैं ही वशिष्ठ और तुम ही राम, यहां पर पहले यहां पर आ जाओ, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। मन की जो क्षुद्र कल्पना शक्ति है, क्षुद्र में ही like squirrel and mouse keeps taking a round about. तो वह राम तुम हो जिसको वशिष्ठ कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं कि <clears throat> भिन्नम ना भवतो किंचित, तुम तुमसे भिन्न, तुमसे भिन्न कोई भी जगत नहीं है। नहीं, तुमसे भिन्न ज्ञान नहीं है। भिन्नम न भवतो किंचित ज्ञेयम ज्ञानात् पृथक नहीं। ज्ञान तुमसे भिन्न नहीं है और तुम ज्ञान से भिन्न नहीं हो। ज्ञान यहां पर शब्द का अर्थ समझो, ज्ञान अर्थात प्रज्ञान, शुद्ध बोध। शुद्ध बोध का क्या तात्पर्य होता है? प्योर कॉन्शियसनेस। वही ब्रह्म है, वही चेतन तत्व है, वही तो आत्मा है, वही तो परमात्मा है, वही शुद्ध संबित है, वही तो मुक्त है, वही तो ब्रह्म सत्यम जगन मिथ्या का अभिष्ट है।
वह जो कह रहे हैं कि जो शुद्ध, मैं बार बार क्या बोला हूं कि ज्ञान दृष्टि से तुमसे भिन्न न कोई जगत है न कोई जगन्नाथ है, वही ज्ञान वहां पर शुद्ध बोध स्वरूप जो चेतन आत्मा है तुम्हारी, अर्थात जो प्रज्ञान तत्व है, जिसको जो Upanishads ओं का महावाक्य है प्रज्ञानम ब्रह्म, जो प्रज्ञान सत्ता है, प्रकृष्ट ज्ञान है, जो शुद्ध बोध है, वही ब्रह्म है। वह यहां पर अर्थ है उसका ज्ञानम। तो कह रहे हैं जो ज्ञान या प्रज्ञान ब्रह्म है वह तुमसे भिन्न नहीं है, वह दूसरा नहीं है। पहली भ्रांति यही तुम्हारी हो जाती है कि जो मैं प्रयास करूं, साधना करूं, संन्यास लूं, गुरु की शरणागति, उसको पाने के लिए, किसको पाने के लिए, किसी अन्य को नहीं पाना है। वो नित्य प्राप्त वस्तु है तुम्हारी आत्मा के रूप में, बस अज्ञान के कारण जो अनुभूति नहीं हो रही है, जान नहीं पा रहे हो, उसे जानना है। जो पर्दा पड़ा है, थोड़ी धूल जमी है, उसकी सफाई होनी है। इसलिए कह रहे हैं कि हे राम, जो ज्ञान अर्थात जो ब्रह्म, जो चिन्मय है, ज्ञानमय है, आत्ममय है, प्रज्ञान तत्व है, वह तुमसे भिन्न नहीं है। ज्ञानम न भवतो भिन्नम ज्ञेयम ज्ञानात् पृथक नहीं। और दूसरी बात, जो ज्ञेय है, ज्ञेय कौन सा है अभी यहां पर? मुझसे परे ये जो जगत पंचभूतों के रूप में पंचेंद्रियों से दिख रहा है, the object to be known और the objective world that is being perceived, ये ज्ञेय है, नोएबल। मैं हूं नोअर यानी जानने वाला, दृष्टा, और ये समस्त जगत मेरे लिए क्या है? ज्ञेय है। मैं जान रहा हूं, ये टेबल, ये कुर्सी, ये बिस्तर, ये कमरा, ये आश्रम, ये ज्ञेय है, ये सूर्य, ये चंद्र, और भगवान भी, ये राम, ये कृष्ण, ये शिव, निर्गुण निराकार ब्रह्म, सगुण साकार ब्रह्म, ये सब मुझसे परे, चाहे सूक्ष्म हो या स्थूल हो, चाहे जानते हैं उसको या केवल मान्यता का विषय, सब तो गहरे अर्थों में मुझसे भिन्न मान रहा हूं मैं। तो कह रहे हैं ज्ञेयम ज्ञानात् पृथक नहीं। अब दूसरी बात जानो कि जो ज्ञेय है, अर्थात ये समस्त ज्ञेय रूप में दिख रहा, नोएबल ऑब्जेक्टिव वर्ल्ड जो दिख रहा, वह ज्ञान से भिन्न नहीं है, पृथक नहीं है, सिंपल।
बिल्कुल अलग नहीं है, अभिन्न है, भिन्न नहीं है। और वह ज्ञान कौन है? तुम हो। पहली पंक्ति में क्या कहा कि ज्ञान, और ज्ञान बार बार याद रखें, यहां पर ज्ञान का तात्पर्य है शुद्ध बोध, चेतन तत्व, आत्मा, प्रज्ञान। जो प्रज्ञानम ब्रह्म का जो ज्ञान है, pure consciousness is verily Brahman, प्रकृष्ट ज्ञान ही ब्रह्म है। उसके अर्थ में कह रहे हैं कि जो प्रज्ञान तुम्हारे अंदर है अभी साक्षी चेतन आत्मा के रूप में, वह इस जगत से या जो कुछ भी दिख रहा है, जो प्रज्ञान है वह तुमसे भिन्न नहीं है और तुम उस प्रज्ञान से, ज्ञान से भिन्न नहीं हो। तो तुम क्या हो? तुम स्वतः ज्ञान स्वरूप हो। यही बता रहे हैं जो प्रारंभ से कह रहा हूं, अद्वैत Vedanta में अंतिम ज्ञान कुछ और नहीं होना है कि मैं देह नहीं देही हूं, बस। This is enlightenment. The first step, I am not body. The second step, I am illuminator of the body. That's all. There is nothing beyond this in the entire metaphysics of Advaita Vedanta. कुछ भी नहीं है। लेकिन युग युग लग जाते हैं, कहने में एक सेकंड लगा, लेकिन समझने में युग युग लग जाते हैं, अनुभूति करने उसको, उसमें प्रतिष्ठित होने में। लेकिन तुम्हारी मुमुक्षा प्रमाणिक हो तो क्षण भर में घट सकता है। इतना सरल, इतना आसान, इससे ज्यादा क्या हो सकता है? कह रहे हैं कि ज्ञान अर्थात जो ब्रह्म, अर्थात जो वह जो परम तत्व है, वह तुमसे भिन्न नहीं है और तुम उससे भिन्न नहीं हो। और दूसरी बात, ये जो जगत तुमसे भिन्न दिख रहा है वह भी भिन्न नहीं है तुमसे, अर्थात ज्ञान से, ज्ञान दृष्टि से, जड़ दृष्टि से भिन्न है, बिल्कुल भेद है। मेरा शरीर और तुम्हारा शरीर, मैं वक्ता तुम श्रोता, राम का भी वहां पर और वशिष्ठ का भी शरीर वहां पर है, इसलिए श्रोता वक्ता है, गुरु शिष्य हैं। द्वापर हो, सतयुग हो, त्रेता हो, सर्वत्र वहां पर अज्ञान से आवृत है वहां, तो दो हो गए। लेकिन ज्ञान दृष्टि से देखो, चैतन्य दृष्टि से देखो, जो कृष्ण कह रहे हैं BhagavadGita में, विमूढ़ानानुपश्यन्ति पश्यन्ति ज्ञान, तो ज्ञान चक्षु से अगर देखो तो यही ज्ञान चक्षु है कि ये जो प्रज्ञान सत्ता है, जो तुम्हारी आत्मा है, तुम्हारी अपनी जो आत्मा है, वही तो ज्ञान है, वही प्रज्ञान है, वही ब्रह्म है। और इसलिए तुम उससे भिन्न नहीं हो और वह तुमसे भिन्न नहीं है। आज तक तुम क्या मानते आ रहे हो? भगवान कहीं मंदिर में, इस, इस विशेष मंदिर में, इस जगह पर है, उन पूजा पद्धतियों की अपनी उपयोगिता है, उस पर मेरी कोई कमेंट्री नहीं है प्रारंभिक में। लेकिन वह जो निर्गुण निराकार, जो वेदांत वेद्य जो ब्रह्म है, वह जो प्रकृष्ट ज्ञान स्वरूप जो चैतन्य सत्ता है, वह कोई और नहीं, वह तुम हो, वह तुमसे भिन्न नहीं है। और दूसरी बात, ये जो समस्त जगत है उससे ये जगत भी भिन्न नहीं है, उसी में ये प्रतीति मात्र है। इस मेरे चैतन्य ज्ञान स्वरूप के अधिष्ठान में ये अध्यास मात्र है। इसलिए अतो, इसलिए तुम अभी और यहीं जानो, अतो नात्मेतरम किंचित, अतः देयरफॉर न आत्मा ईतरम। अब आ गए अपनी जगह पर, आत्मा से अर्थात ज्ञान से अर्थात मुझसे अर्थात तुमसे भिन्न कुछ भी नहीं है, किंचित कुछ भी मुझसे है भिन्न नहीं। अतो अतः नात्मेतरम किंचित, आत्मा से अर्थात ज्ञान जो मेरा स्वरूप है और मेरे से भिन्न नहीं है, वह अभिन्न है, मैं ही ज्ञान हूं। और ये जगत भी ज्ञानमय ही है, ज्ञान की ही अभिव्यक्ति है उस चेतन आत्मा की आत्मदृष्टि से। इसलिए अतो नात्मेतरम किंचित। अब ये जो द्वैत जगत जो समस्त दुख का कारण है, मेरे शत्रु, मेरे मित्र, मेरी पत्नी, मेरा पति, मेरे शत्रु मित्र जगत, ये सब जो वास्तव में मुझसे भिन्न नहीं है, मुझसे बाहर नहीं है, मुझसे इतर नहीं है। अतो नात्मेतरम किंचित तस्मात् भेदो न विद्यते। इसलिए अतः क्या निष्पत्ति हुई? द्वैत है ही नहीं, भेद है ही नहीं, दो है ही नहीं, न था न है न होगा। भक्त और भगवान का, साधक और साध्य का, ज्ञाता और ज्ञेय का, ये सब अज्ञान के कारण है।
शुद्ध ज्ञान में ही, प्रकृष्ट ज्ञान में ही ये त्रिपुटी ज्ञाता, ज्ञेय और ज्ञान का संबंध कल्पना मात्र है। इसलिए तुमसे जो तुम ज्ञान स्वरूप हो, ज्ञान अर्थात सच्चिदानंद घन ब्रह्म, परमात्मा, परम सत्ता, जो देश काल वस्तु अपरिच्छिन्न सत्ता है, जो नित्य आनंद का अनंत महासागर है, दुख लेश मात्र भी नहीं, जो एकमात्र सदवस्तु है, वह ज्ञान, वह चेतन सत्ता तुम हो, वह ज्ञान तुमसे भिन्न नहीं और उस ज्ञान से तुम भिन्न नहीं, तुम ही वह ज्ञान हो, तुम ही वह ज्ञान हो, वह ज्ञान कोई और नहीं। और इसलिए तीसरी बात, ये समस्त जो ज्ञेय जगत, द ऑब्जेक्टिव वर्ल्ड, सर्पवत भास रहा है, है रस्सी, वहां पर भ्रम के कारण सर्प दिख रहा है। उसी प्रकार मेरे अतिरिक्त न कुछ था न है न होगा चैतन्य दृष्टि से, परंतु जड़ दृष्टि के कारण, वहीं जड़ दृष्टि तो अंधकार है, तमस है, जिसके कारण रस्सी ही सर्प होकर डसने आ रही है। सर्प डस रहा है, भयभीत होकर भाग चले, सर्प फूट गया, पांव टूट गए। और प्रतिपल हमारे साथ यही घटित हो रहा अज्ञान में, वो उसने हत्या कर दी, उसने हत्या करने को हमें बोला। ये सब कुछ जो भयभीत हो रहे हो, भयग्रस्त हो रहे हो, मैं मर जाऊंगा, काल मुझे ग्रस जाएगा। अरे तुम कालों के महाकाल हो, चैतन्य दृष्टि तो अपनाओ। तुमसे परे न कोई काल है, न देश है, न कोई वस्तु है। तुम में ही, तुमसे ही ये अनंत ब्रह्मांड उत्पन्न, स्थित और विलीन सा हो रहा है। वही ज्ञान तुम हो, तुमसे परे। इसलिए अंत में कहते हैं ही कि तुमसे परे कोई नहीं, तुमसे भिन्न कोई नहीं, तुमसे भिन्न न कोई जगत है, न तुमसे भिन्न कोई जीव है, न तुमसे भिन्न कोई जगन्नाथ है, न कोई परमात्मा है, न ब्रह्म है, न भगवान है। तुम ही जीव, तुम ही जगत, तुम ही जगन्नाथ ज्ञान दृष्टि से। क्योंकि प्रज्ञान में, अर्थात in pure consciousness there is no possibility of any duality. Pure consciousness means indivisible non-dual consciousness. समस्त द्वैत और त्रिपुटी जड़ में है, चेतन नित्य अद्वितीय है, अद्वैत ज्ञान है।
इसलिए युग युग से हम जो दुखी हो रहे हैं, तड़प रहे हैं, तरस रहे हैं, जी रहे हैं, मर रहे हैं, सिर्फ इसी एक अज्ञान के कारण हमने अपने को जड़ मान लिया है। जड़ मान करके जी रहे हैं, जड़ मान करके जग रहे हैं, सो रहे हैं, बर्ताव कर रहे हैं, सोच रहे हैं, व्यापार कर रहे हैं, शादी कर रहे हैं, युद्ध कर रहे हैं, सब कुछ अपने को शरीर मान करके कर रहे हैं। लेकिन तुम अपने को शरीरी मान करके देखो अभी प्रारंभ में, शरीरी अर्थात ज्ञान अर्थात चेतन सत्ता, चेतन से भिन्न तो कुछ है नहीं। जड़ के कारण तुम सोचते हो मैं तो कितना क्षुद्र हूं, इतने फीट का, छह फीट का, पांच फीट का हूं, साठ सत्तर अस्सी किलो का हूं, पैदा हुआ कुछ दशक पहले, थोड़े दिन बाद मर जाऊंगा। ये सब जड़ दृष्टि है, अज्ञान दृष्टि है, जो मोह दृष्टि को उपलब्ध हुआ था अर्जुन, और जिसके, जिस आत्मचेतन इसी ज्ञान दृष्टि को तो खोला। समस्त BhagavadGita में अंत में क्या घटित हुआ? नष्टो मोह स्मृति स्मृतिर्लब्ध्वा। मोह, मोह क्या नष्ट हुआ? यही मोह कि मैं शरीर हूं और मेरे शरीर से अलग ये अनंत जीव अनंत शरीर हैं, ये जगत है मुझसे बाहर, और जगन्नाथ है भगवान है मुझसे इतर। और उन्होंने बताया नहीं, सर्वत्र एक ही है, एक ही था, एक ही रहेगा। तेरहवें अध्याय में कहते हैं कि चेतन दृष्टि से जो क्षेत्रज्ञ है वो मैं ही हूं, वही तो ज्ञान है। यहां पर जब कह रहे हैं महर्षि वशिष्ठ की, जो ज्ञान है उससे भिन्न न कोई जगत है, न कोई भगवान है, न कोई सत्ता है। वही तो ज्ञेय वहां तेरहवें अध्याय में कृष्ण को मैं ही हूं। सभी जीवों के अंदर क्षेत्रज्ञम चापि मां विद्धि सर्वक्षेत्रेषु भारत, सभी जीवों के अंदर जो क्षेत्रज्ञ है अर्थात वही ज्ञान सत्ता, शुद्ध बोध स्वरूप जो चेतन सत्ता है वो मैं ही हूं और वह सर्वत्र है। अन्यत्र कहते हैं उसी तेरहवें अध्याय में, समं सर्वेषु भूतेषु तिष्ठन्तं परमेश्वरम् विनश्यत्स्वय विनश्यन्तं यः पश्यति स पश्यति। यः पश्यति स पश्यति। और यहां पर क्या बता रहा हूं? ज्ञान दृष्टि। ज्ञान दृष्टि से देखो, अज्ञान की दृष्टि से नहीं। और ज्ञान दृष्टि से वहां कृष्ण क्या बता रहे हैं? समम सर्वेषु भूतेषु तिष्ठन्तं परमेश्वरम। सभी अस्थावर जंगम चराचर जगत ये है, जड़ चेतन जगत है, इसमें समम सर्वेषु भूतेषु तिष्ठन्तं परमेश्वरम। वो जो परमेश्वर है, और यहाँ पर जो ज्ञान शब्द कह रहे हैं वही परमेश्वर ही है। ज्ञान का तात्पर्य है ज्ञान स्वरूप है परमात्मा का, ब्रह्म का। Vedanta दर्शन में परमात्मा का स्वरूप लक्षण स्वरूप है प्रज्ञानम ब्रह्म। तो वही प्रज्ञान सत्ता, वह ज्ञान सत्ता ही सभी ब्रह्मांड के भूत प्राणियों में नित्य व्याप्त होकर के अधिष्ठान के रूप में उनकी आत्मा के रूप से सबको धारण किए हुए किए हुए है। और जो व्यक्ति इस सभी मरणशील पदार्थों, मरण धर्मा भूतों में उस अमर अमर अविनाशी तत्व को, ज्ञान को, वही परमेश्वर है। ज्ञान जो यहाँ Yogavasishtha में कह रहे हैं कि वह ज्ञान तुमसे भिन्न नहीं और तुम ज्ञान से भिन्न नहीं, और वह एक अद्वितीय ज्ञान ही सत्य है। यहाँ पर योगेश्वर कृष्ण वही परमेश्वर, वही ज्ञान अर्थात परमेश्वर सभी भूत प्राणियों में उनकी आत्मा के रूप में एक ही जो परमेश्वर है वो व्याप्त है। लेकिन जो अपनी ज्ञान दृष्टि से यह देखता है कि ये समस्त जो भूत प्राणी हैं जो जन्म मृत्यु को उपलब्ध हो रहे हैं, ये विनाशशील जगत है, उसमें उस अविनाशी एक अद्वितीय ज्ञान तत्व को अर्थात परमेश्वर को देखता है, वही ठीक ठीक देखता है, यथार्थ देखता है, वही सत्य का दर्शन कर रहा है, वही अपरोक्ष ब्रह्म दर्शन है, वही आत्म साक्षात्कार है, वही मोक्ष है, वही सद्यो मुक्ति है। जब तुमने उस एक अद्वितीय ज्ञान स्वरूप परमेश्वर का दर्शन जो अविनाशी है, अनश्वर है, सभी विनाशशील पदार्थों में, केवल समाधि में जाकर के नहीं, आंख बंद करके हिमालय की गुफा में जाकर के निर्विकल्प समाधि में चेतन का उसकी अपनी महत्ता है, लेकिन AdvaitaVedanta परमात्मा का दर्शन खुली आंख से, बंद आंख से, कर्म में, युद्ध में, शांति में, अशांति में, सर्वत्र उस समस्त कर्मों, समस्त नाम रूपों, समस्त व्यवहारों का जो अधिष्ठान, जो परब्रह्म परमात्मा है, जो ज्ञान स्वरूप है, वह तुम्हारा अपना जो चैतन्य स्वरूप है, उसी को तुम्हें दिखाने, समझाने और अंततः उपलब्ध कराने, जो नित्य उपलब्ध है। अज्ञान के कारण अनुपलब्ध सा लग रहा है वह परमात्मा जो ज्ञान स्वरूप है, जो अजर अमर अविनाशी है, जो देश काल वस्तु अपरिच्छिन्न है, जो मुक्त है, जिसमें बंधन की कोई संभावना नहीं। ज्ञान में बंधन की संभावना नहीं, अर्थात चेतन में बंधन की संभावना नहीं और जड़ में मुक्ति की संभावना नहीं। ये दो चार वाक्य बोलने जा रहा हूं, ध्यान से सुनो, बार बार उसको देखना।
ज्ञान में अर्थात चेतन में अर्थात आत्मा में मुक्त बंधन की कहीं कोई संभावना नहीं और जड़ में मुक्ति की कोई संभावना नहीं, आनंद की कोई संभावना नहीं, तृप्ति की कोई संभावना नहीं। इसलिए कुछ ऐसा नहीं पाना है, न किसी उस वस्तु को जानना है जो मुझसे भिन्न है। मुझे उसे ही जानना है जो वास्तव में नित्य प्राप्त है और नित्य नित्य समस्त अनुभूतियों का प्रकाशक है, अधिष्ठान है। सबसे पहले वही जाना जा रहा है। कौन? ज्ञान स्वरूप, जो मेरी चेतन सत्ता है, वो मैं हूं। इसलिए AdvaitaVedanta में कहते हैं मोक्ष को या आत्म साक्षात्कार को प्राप्तस्य प्राप्ति ही निवृत्तस्य निवृत्ति ही। जड़ की कोई सत्ता नहीं जो सदा निवृत्त ही है। जड़ अगर निवृत्त है तो दुख निवृत्त है, जन्म मृत्यु निवृत्त है, भय निवृत्त है, सारे अभाव निवृत्त है। तो जड़ की निवृत्ति कर देने से सारे अमंगल निवृत्त हो गए। और प्राप्तस्य प्राप्ति ही, कौन सा प्राप्तस्य प्राप्ति? वो चेतन सत्ता, वो आत्म सत्ता, वो ज्ञान स्वरूप जो परमेश्वर है, परब्रह्म परमात्मा है, चेतन सत्ता है, वो तो नित्य प्राप्त है, उसी की प्राप्ति होती है और कुछ नहीं होता है। ये कितना see the poetic beauty of the expression, प्राप्तस्य प्राप्ति ही निवृत्तस्य निवृत्ति ही। दर्शन है, इसको गहराई में न समझोगे तो समझ नहीं पाओगे। जो नित्य प्राप्त है उसे ही गुरु तुम्हें प्राप्त कराता है। जो श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ गुरु है और जो Vedanta वेद्य निर्गुण निराकार ब्रह्म है, वो वास्तव में तुम्हें अपने आत्मा के रूप में नित्य प्राप्त है, लेकिन अप्राप्त सा जो लग रहा है, जिसके कारण अनंत काल से जो दुख भोग रहे हैं, उस भ्रांति की निवृत्ति मात्र करता है जो श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ गुरु है और समस्त शास्त्र का अभीष्ट है। और निवृत्ति किसकी करनी है? वास्तव में तुम प्राप्ति क्या करना चाहते हो जीवन में और निवृत्ति क्या चाहते हो? मैं कह रहा हूं इसलिए नहीं, Vedanta कह रहा है इसलिए नहीं, महर्षि वशिष्ठ या योगेश्वर कृष्ण कह रहा है इसलिए नहीं। तुम अपने आप से पूछो, प्रतिपल सुबह से शाम किसके पीछे भाग रहे हो? सुख के पीछे, सुख के पीछे, सुख के सिवा दूसरे किसी के पीछे भाग रहे हो? शब्द उसके अलग अलग है, उसको प्रेम भी कहते हैं, उसी को सौंदर्य कहते हैं, उसी को ऐश्वर्य कहते हैं। तात्विक अर्थ में आनंद के पीछे भाग रहे हो, सुख के पीछे भाग रहे हो, और किससे पीछा छुड़ा रहे हो, किससे भाग रहे हो? दुख से भाग रहे हो। यही निवृत्तस्य निवृत्ति ही, दुख तुम्हारे अंदर वास्तव में तुम्हारे ज्ञान स्वरूप में, चेतन स्वरूप में न था, है, न, न होगा, तो निवृत्ति यह जान करके हो गई। और प्राप्तस्य प्राप्ति, मैं नित्य वही ज्ञान स्वरूप सच्चिदानंद घन ब्रह्म था, हूं और रहूंगा, इस बात की अनुभूति हो गई। साक्षात अपरोक्ष दर्शन श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ गुरु ने करा दिया। जो नित्य प्राप्त था उसकी ही प्राप्ति कराता है गुरु, लेकिन भ्रांति के कारण वह अप्राप्त सा लग रहा था। इसलिए समस्त दुख, समस्त अज्ञान इस कारण से है कि तुम अपने को ज्ञान न मान करके, अर्थात चेतन सत्ता न मान करके जड़ सत्ता अर्थात देह मानते हो, तो देह में तो भेद है, मैं दृष्टा और दृश्यमान जगत। तो वशिष्ठ ने बोला कि ज्ञान तुमसे भिन्न नहीं और तुम ज्ञान से भिन्न नहीं, और ये जो जगत है वह ज्ञान से भिन्न नहीं, इसलिए तत्वतः मैं ही, मैं ही वह ज्ञान हूं और ज्ञान स्वरूप होने के कारण मैं ही जगत हूं और मुझसे परे कोई जगत नहीं। ये समस्त जगत नाम रूपात्मक जगत मुझ में कल्पित है, कल्पना मात्र है, स्वप्नवत मैं ही स्वप्न दृष्टा के रूप में स्वप्न जगत बनता हूं। उसी प्रकार से जो एक अद्वितीय सच्चिदानंद घन ब्रह्म है, जो मेरा ज्ञान स्वरूप है, जो मेरी आत्मा है, आत्मा अर्थात ज्ञान, the illuminator of every experiencer. अभी जो मेरी वाणी निकल रही है वहां श्रवण आप कर रहे हो, इन सब का जो प्रकाशक वह चैतन्य दीपक है। इसलिए जो दिवाली जो कल मनाई गई, मुझे जिन लोगों से भी संवाद हुआ, यही मेरा प्रयास था। वास्तव में दिवाली का तात्पर्य यही था कि जो तुम्हारा चैतन्य दीपक, जो एकमात्र सदवस्तु है, शाश्वत सनातन सत्य है, जो चैतन्य सत्ता है, उसका बोध करो, वह दिया जलाओ। वास्तव में वह दिया सदा जला हुआ है, लेकिन तुम्हें अज्ञान के कारण लग रहा है बुझा हुआ सा। तुम्हारे सिवाय कोई दिया जला हुआ है नहीं। तुम चैतन्य ज्योति हो, चैतन्य दीपक हो, इसलिए तुम शाश्वत सनातन स्वयंभू दीपक हो। दीपावली का संदेश यही है। जब अज्ञान पर ज्ञान की विजय, असत्य पर सत्य की विजय, अधर्म पर धर्म की विजय के रूप में मनाते हैं, जो भगवान श्री राम और लंका पति के बीच युद्ध हुआ, अधर्म पर जो धर्म की विजय हुई, तात्विक अर्थ में रावण यहां पर और कोई नहीं है। ये जो तुम्हारा अज्ञान, जो जड़ स्वरूप है, देह भाव है, वही रावण है, वही अज्ञान है। और जो चेतन राम क्या है? राम सत्ता, Rama consciousness is the consciousness which sees everything as pure consciousness. शुद्ध बोध स्वरूप से, चैतन्य दृष्टि से ये अनंत ब्रह्मांड ब्रह्ममय ही है।
और ब्रह्म में कोई भेद नहीं है। जिस प्रकार से जो स्वप्न दृष्टा है वो एक ही है, लेकिन वहीं बाघ भी बन रहा है, बकरी भी बन रहा है, हाथी भी बन रहा है, महासागर भी बन रहा है। उसी प्रकार से मैं शुद्ध चैतन्य ज्ञान स्वरूप होने के कारण मुझसे भिन्न न कोई जीव है, न कोई जगत है, न कोई जगन्नाथ है, न कोई भगवान है। क्योंकि वह जो सोना है वही बना है गणेश जी, सोना ही बना है मूसा, सोने का ही हार, सोने की ही अंगूठी, सोने के ही राम बनाओ, सोने के ही रावण बना दो। तत्व दृष्टि से राम और रावण एक हैं। एक पुतला बनाओ राम का, एक रावण का। नाम रूप की दृष्टि से बड़ा भेद हो जाएगा, राम और रावण की तुलना कर रहे हो, लेकिन तत्व दृष्टि से राम भी सोना, रावण भी सोना। वह तत्व दृष्टि क्या है? ज्ञान दृष्टि, चैतन्य दृष्टि। इसलिए महर्षि वशिष्ठ कह रहे हैं कि तुम हे राम, तुम यही जानो कि जो ज्ञान है, अर्थात जो प्रज्ञान सत्ता, जो चेतन सत्ता तुम्हारी आत्मा के रूप में उपलब्ध है, उस, उससे भिन्न ये जगत नहीं है, और ज-, उससे भिन्न ये जगत नहीं है। जो तुम्हारा जो ज्ञान है ये तुम्हारा अपना स्वरूप है, तुम्हारा अंतरतम परिचय है, तुम्हारा आत्यंतिक स्वरूप है। ज्ञान तुमसे भिन्न नहीं है, न तुम ज्ञान से भिन्न हो, अर्थात तुम ही ब्रह्म हो, और ब्रह्म हो अर्थात ज्ञान हो, इसलिए ये जगत तुमसे भिन्न नहीं है। ज्ञान में ही ये प्रतीत हो रहा है, ज्ञान दर्पण में ही। दर्पण दृश्यमान नगरी निजांतर्गतम, दक्षिणामूर्ति का जो पहला है, ये सम अनंत ब्रह्मांड उस एक अद्वितीय ज्ञान दर्पण में ही प्रतीति मात्र है, प्रतिबिंबित हो रहा है। मुझसे परे किसी की सत्ता नहीं, न जीव की, न जगत की, न जगन्नाथ की। मैं वह सच्चिदानंद घन ब्रह्म का स्वरूप हूँ, सच्चिदानंद का दर्पण हूँ, जिसमें ये अनंत ब्रह्मांड उत्पन्न सा, स्थित सा, विलीन सा होता हुआ प्रतीत होता है। लेकिन मुझसे बाहर न कोई काल था, न देश था, न कोई वस्तु थी, और न है न कभी होगा। इसलिए यह तुम जान लो कि तुमसे तुम अपने को चेतन सत्ता, आत्म सत्ता, ज्ञान सत्ता जान लो। नहीं जान पा रहे हो तो थोड़ा दो चार पाँच दस बार सुन लो, समझ लो कुछ प्रवचनों को, और मान करके भी अगर यात्रा प्रारंभ कर देते हो तो जीवन में अद्भुत क्रांति घट जाएगी।
इसलिए तुम्हें अनुभूति हो जाएगी कि ज्ञान दृष्टि से तो ज्ञान में कोई भेद ही नहीं है, कोई द्वैत ही नहीं है, कहाँ प्रारंभ होता है कहाँ अंत होता है, सारे भेद सारे द्वैत सारे दुख तो जड़ दृष्टि के कारण है, अज्ञान दृष्टि के कारण, देह भाव के कारण है। अब मैं देह नहीं देही हूं, जड़ नहीं चेतन हूं, दृश्य नहीं दृष्टा हूं, यह जान लो। मैं जीव नहीं शिव हूं, नर नहीं नारायण हूं, मैं ही सच्चिदानंद घन ब्रह्म हूं। ये जीव भी, जगत भी, जगन्नाथ भी, ये सब मैं ही हूं। मैं ही अनंत काल के रूप में अभिव्यक्त होता हूं, अनंत देवी देवताओं के रूप में अभिव्यक्त होता हूं। वास्तव में मुझसे परे कुछ भी नहीं, मुझसे बाहर कुछ भी नहीं, मैं ही एक अद्वितीय सच्चिदानंद घन ब्रह्म हूं। वही तुम हो, यही तुम्हारी अनुभूति, साक्षात परोक्षानुभूति करो। मैं <clears throat> तुम ज्ञान स्वरूप हो और ज्ञान स्वरूप चेतन होने के कारण ये जगत तुमसे भिन्न नहीं है, और इसलिए जो जगत है वह भी तुम ही हो, और इस जगत से परे, उस ज्ञान से परे न कोई जगत है न जीव है। तुम ही वह परम चैतन्य सत्ता हो, आत्मसत्ता हो, जिसमें ये अनंत ब्रह्मांड, अनंत नाम रूपात्मक जगत स्वप्नवत उत्पन्न सा प्रतीत होता है, स्थित सा रहता है, फिर विलीन हो जाता है। तुम्हारा न जन्म होता है न तुम्हारी मृत्यु होती है। तुम एक अद्वितीय सच्चिदानंद घन स्वरूप हो। चिदानंद रूपः शिवोहम शिवोहम, चिदानंद रूपः शिवोहम शिवोहम।